दोस्तों, आज हम बात करेंगे Nebulizer की। आजकल सभी लोग जानते हैं कि जब भी खांसी होती है बच्चों को, बड़ों को, तो उन्हें Nebulizer दिया जा रहा है। तो आज हम बात करेंगे कि Nebulizer कौन-कौन से मेडिसिन से दी जाती है, कैसा काम करती है, उसके क्या-क्या फ़ायदे और क्या-क्या नुकसानात हो सकते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि Nebulizer क्यों दिया जाता है। देखिए, Nebulizer क्यों दिया जाता है उस उससे जानने के लिए हमें ये सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि खांसी क्या होती है, cough क्या होता है। होता क्या है कि जब भी हमें कुछ इन्फेक्शन हो गया छाती के अंदर या कुछ एलर्जी हो गई, या चाहे वायरल इन्फेक्शन हो चाहे बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो, तो वो इन्फेक्शन के होने के बाद में हमें ये होता है कि हमारे जो छाती के अंदर जो बारीक नलियाँ रहते हैं, ब्रोंकियल जिसे कहा जाता है, तो उसके अंदर क्या होता है कि इन्फेक्शन की वजह से जो है उनका जो ये रहता है <clears throat> सूजन उसके अंदर आ जाती है। सूजन आने की वजह से क्या होता है कि उनका जो एयरवे रहता है, जो पैसेज रहता है, वो पैसेज क्या होता है कि सूज जाता है अंदर से। सपोज़ ये अगर आपके ब्रोंकियल से ये नली है, सूजन की वजह से क्या होता है कि इसका अंदर का जो साइज़ है वो कम हो जाता है। साइज़ कम होने की वजह से एयर एंट्री, जो हवा अंदर आना और बाहर अंदर आना, अंदर जाती है और हवा जो बाहर आती है, तो उसके अंदर क्या होता है कि उसके अंदर रुकावट पैदा हो जाती है। और फिर क्या होता है, बॉडी का एक रिएक्शन रहता है। फिर बॉडी क्या करती है, Mucus सेक्रेशन करती है, उसके अंदर cough जो है पैदा हो जाता है। तो बॉडी, हमारी बॉडी क्या करती है कि वो एयर को बाहर निकालने के लिए ताकत लगती है, वो Mucus को बाहर निकालने के लिए, वो एलर्जेंस को बाहर निकालने के लिए। तो उसके लिए जो हम, हमारी छाती जो है हवा जो बाहर फेंकती है उसे हम खांसी कहते हैं। तो ये जो इन्फेक्शन की वजह से जो हमारे छाती के नली पे जो सूजन आई हुई रही आती है, तो उसे दूर करने के लिए हम दो तरीके के ट्रीटमेंट इस्तेमाल करते हैं। एक तो डॉक्टर हमें खांसी की बॉटल देते हैं, cough सिरप जो देते हैं, उसमें जो है ब्रोंको डायलेटर करके जो दवाइयाँ होती है, cough सप्रेशन जो दवा होती है, cough को कम करने वाली जो दवा होती है, सूजन की दवाइयाँ मिक्स होती है, तो ये दवाई एक देते हैं। और दूसरी जो है आजकल जो हम ले रहे हैं वो है Nebulizer. तो Nebulizer भी वही काम करती है, खांसी की दवा भी वही काम करती है। ये क्या करते हैं कि वो जो सूजन को कम करने का काम करते हैं, वो जो नली को जो है एयरवेज को जो है वो खोलने का काम करते हैं। तो अब बात करते हैं हम कि <clears throat> कौन कौन से Nebulizer में हम लोग सॉल्यूशन यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहला जो बेसिक सॉल्यूशन होता है वो होता है साल्ब्यूटामॉल। Asthalin नाम आपने सुना होगा, Levolin नाम आपने सुना होगा। तो ये जो साल्ब्यूटामॉल जो है ये है ब्रोंकोडायलेटर। ये क्या करते हैं कि हमें जो जो Bronchioles है, जो नली है, उसको खोलने का काम, उसको डायलेट करने का काम करते हैं। उसके बाद में आता है Budesunide. Budesunide में जो है वो Bunase नाम से बहुत मशहूर Nebulizer सॉल्यूशन जो है वो मिलता है, रेस्पुल मिलता है। ये जो है स्टेरॉइड होता है। स्टेरॉइड क्या करते हैं कि वो जो है सूजन को कम करते हैं, इन्फ्लामेशन को कम करते हैं। तो जो Bronchioles के अंदर नली के अंदर जो सूजन आई हुई रहती है वो स्टेरॉइड जो है कम करते हैं।
तीसरा जो आता है इप्राटोरियम और प्लस साल्ब्यूटामॉल, दोनों का कम्बिनेशन आता है, जो Iprazest नाम से मार्केट में मिलता है और जो duolin नाम से जो बहुत ज़्यादा मशहूर है वो नाम से मिलता है। तो डॉक्टर जो है कंडीशन देखकर जो है इन Nebulizer सोल्यूशन को जो है पेशेंट को देते हैं और ये लेने के बाद में हमारे जो नली के अंदर जो सूजन आई हुई है, जो उसके अंदर कंस्ट्रिक्ट आया हुआ है, जो उसका जो नली के अंदर का जो एयरवेज डिस्टर्बेंस हुआ हुआ है, ये Nebulizer डायरेक्ट हमारे लंग्स में जाके उस एयरवेज को खोलते हैं, उस सूजन को कम करते हैं, जिससे जो है हमारी खांसी जो है वो कम हो जाती है। अब बात करते हैं कि इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं। देखिए, मैंने जैसा पहले बताया कि अगर आपको खांसी है तो आपको दो तरीके के मेडिसिन ले सकते हैं, एक तो cough सिरप लो या फिर आप Nebulizer लो। तो cough सिरप लेने में क्या होता है कि cough सिरप आप दे रहे हैं, बच्चों को ले रहे हैं, बड़ों को ले रहे हैं, तो cough सिरप हमारे पेट में जाएंगे, पेट से लीवर पे जाएंगे, लीवर से यानी किडनी के थ्रू ये पूरे बॉडी के अंदर घूम के फिर छाती में एक्शन करेंगे। तो कई बार cough सिरप के Side effect ज़्यादा होते हैं, कई बार cough सिरप से धड़कन बढ़ना या जो है लीवर पे इन्फेक्शन होना या किडनी पे इन्फेक्शन होना, तो ये चीज़ें cough सिरप की वजह से देखी जा सकती है। तो या फिर रिज़ल्ट भी जो है उसके थोड़े से हमें लेट मिलते हैं। तो इस वजह से जो है मेडिकल में रिसर्च करके ये जो ऑप्शन जो है Nebulizer जो ऑप्शन निकाला गया है। खासकर बच्चे जो cough सिरप लेने के लिए ये करते हैं क्योंकि कड़वी होती है, तो या फिर कई बच्चे उसको उल्टी कर देते हैं, कई बच्चों को जो है उसके Side effect होते हैं, तो ऐसे वक्त में भी Nebulizer हमारे पास में एक अल्टरनेट बहुत अच्छा ऑप्शन है। Nebulizer जो है ये दवा डायरेक्ट छाती में असर करती है, इसका किडनी पे, लीवर पे, इस पे ज़्यादा असर नहीं होता है। ये बहुत ही कम मात्रा में इसके अंदर केमिकल होते हैं, तो इसलिए इसके Side effect सिरप के मुकाबले में कम होते हैं। तो इसलिए Nebulizer जो है डॉक्टर लोग जो है रिकमेंडेड करते हैं और Nebulizer जो है वो जल्दी से असर भी करता है, जल्दी से खांसी को कम भी करता है। अब बात करते हैं कि इसके क्या-क्या नुकसानात हो सकते हैं। देखिए, Nebulizer का चलन बहुत ज़्यादा हो गया है आजकल, बहुत सारे घरों में भी Nebulizer मशीन लोगों ने ला लिए है और Nebulizer जो है उसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। लेकिन सिर्फ मैं यही कहना चाहूँगा कि Nebulizer आप अपने डॉक्टर की सलाह के बगैर ना लें, क्योंकि Nebulizer मैंने बताया कि तीन से तीन पर तीन किस्म के Nebulizer होते हैं। कब कौन सा Nebulizer देना है, कितना देना है, ये आपका डॉक्टर जो है ये आले से चेक करके कितना cough है, cough है नहीं है, ये देखकर ही Nebulizer कौन सा देना है तय करता है। तो Nebulizer जो है और कितने दिन देना है ये भी डॉक्टर तय करता है। तो OPD में तो हम पेशेंट को चेक करते हैं, cough दिखा एक आध डोज लगा देते हैं, लेकिन घर पे मशीन होने के कारण जो है लोग क्या कर रहे हैं कि ज़रा सी भी खांसी आ गई तो बस Nebulizer दे देते हैं। ये नहीं देखते कि भाई छाती में cough है ही नहीं है, Bronchioles में जो है वो Mucus है ही नहीं है, क्योंकि Bronchioles में जब Mucus होता है, जब सूजन आती है तो डॉक्टर को इससे पता चल जाता है, उस क्योंकि उसके अंदर सीटी की आवाज़ आना शुरू हो जाती है।
लेकिन कई बार क्या होता है कि एलर्जी की वजह से खांसी है, ठसके है, ऐसे वक्त में आपको स्टेरॉइडल वाला जो है Nebulizer आप ले सकते हैं, लेकिन अब घर पे जो है Asthalin होता है या फिर Iprazest होता है, duolin होता है, तो लोग वो देना शुरू कर देते हैं। तो उसके क्या होता है कि बीमारी कुछ और रहती है, देने में कुछ और आता है, तो उल्टा उससे खांसी बढ़ सकती है। कई बार पेशेंट कंप्लेन करते हैं कि भाई हमने खांसी की दवा पी, बाद में Nebulizer लिए, बाद में हमारी खांसी ज़्यादा ही बढ़ गई। उसकी वजह वही है कि वजह कुछ और रहती है, आपने ट्रीटमेंट कुछ और किया। उसके अलावा जैसे मैंने बताया कि ब्रोंकोडायलेटर क्या करते हैं कि ये नली को जो है खोलने का काम करते हैं, डायलेट करने का काम करते हैं। अगर आपके अगर नली जो Bronchioles है छाती के अंदर, वो अगर कॉन्स्ट्रिक्ट ही नहीं है, उसके अंदर सूजन ही नहीं है, और अगर आप Nebulizer दे रहे हैं तो जाहिर बात है वो वहाँ पे ज़्यादा प्रेशर डालेगा, ज़्यादा ही जो है वो छाती में जो है वो तकलीफ देने का काम कर सकता है। दूसरी चीज़ कि अगर आप Nebulizer दे रहे हैं तो आपके डॉक्टर से आपको डिस्कस करना ज़रूरी है, क्योंकि आप Nebulizer कितने टाइम दे रहे हैं, फिर खांसी की दवा का डोज वो हिसाब से देना ज़रूरी है। क्योंकि आप क्या कर रहे हैं, ब्रोंकोडायलेटर आप ओरली भी ले रहे हैं, खांसी की सिरप भी ले रहे हैं, और साथ में यानी जो Nebulizer जिसे आमतौर पर हम भपारा कहते हैं, भाप देना कहते हैं, तो आप भाप भी दे रहे हैं और साथ में खांसी की दवा भी वही डोज में ले रहे हैं, तो इससे भी नुकसानात हो सकते हैं, क्योंकि आप एक ही बीमारी के लिए दो दो मेडिसिन एक साथ, दो दो ट्रीटमेंट एक साथ कर रहे हैं, तो इसके बारे में भी आपको डॉक्टर से डिस्कस करना है। उसके अलावा आप जानते हैं कि भाई इन केमिकल के भी कुछ Side effect होते हैं, जैसे Budecorct जो है, Budesunide जो है, जो स्टेरॉइड है, स्टेरॉइड के Side effect में हमने स्टेरॉइड के जो वीडियो है उसके अंदर बताया है कि स्टेरॉइड से क्या होता है कि आपके बच्चों को ग्रोथ रिटार्डेशन हो सकता है। ठीक है, आप Nebulizer से ले रहे हैं लेकिन कहीं ना कहीं ज़्यादा देने के बाद में इसका सिस्टमिक ऑब्जर्वेशन भी ऑब्जर्वेशन हो सकता है, या आपके थोड़ा बहुत खून में भी ये दवा जा सकती है, तो थोड़ा बहुत Side effect भी इसको देखने को मिल सकते हैं। ज़्यादातर जो इसके Side effect देखने को मिले हैं वो आँख से रिलेटेड मिले हैं, मतलब आपके बच्चों को आँख से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, नाक के ज़रिए से जब ये आपके जीआई ट्रैक्ट में जाएगा, खाने की नली के अंदर जब दवा अगर जाती है तो आपको वहाँ से रिलेटेड सिम्टम देखने को मिल सकते हैं, उल्टी मिल सकती है, डायरिया हो सकता है, पेट में दर्द हो सकता है, कई बार बच्चों के नाक में से खून भी जाना ये भी देखा गया है। तो आप जो है जो Bunase जो है, Budesunide जो है, अगर Nebulizer दे रहे हैं तो इसमें से रिलेटेड कुछ Side effect अगर दिखते हैं तो तुरंत Nebulizer देना बंद कर दे। उसके अलावा जो Iprazest जो हम देते हैं, duolin का जो respule देते हैं, उससे क्या क्या Side effect देखने को मिल सकते हैं। उससे कॉमन Side effect ये है कि बच्चे की धड़कन बढ़ जाना, बच्चे चिड़चिड़ करना, बेचैन होना, और बच्चे की जो है ट्रेमर्स आना, यानी बच्चे ऐसा कपकपी जो है बच्चों के अंदर अपने आप देखने को मिलना, हाथ पैर थोड़े थोड़े हलते हुए दिखना, तो ये चीज़ें जो है Iprazest और duolin के जो respule हम देते हैं तो उस वक्त में दिखाई देते हैं। तो अगर इससे रिलेटेड आपको भी अगर सिम्टम दिखे तो आप जो है उसे देना बंद कर दिए और अपने डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए।
तो सेल्फ अगर आप दे रहे हैं, घर पे अगर दे रहे हैं, तो वही डॉक्टर से आप ज़रूर कंसल्ट करें, देख कौन सा कौन सा जो है रेस्पुल देना है, कौन सा Nebulizer देना है, कितने दिन देना है, आप अपने डॉक्टर से पूछ कर ही दे। ऐसे नहीं है कि घर पे Nebulizer आप ला लिए तो ज़रा सी सर्दी है, ज़रा सी खांसी है कि भाई Nebulizer दे दो, तो ऐसा ना करें, क्योंकि ये केमिकल है, इनके Side effect होना ही होना है। ये जो है सिर्फ ज़रूरत के वक्त ही देना है और कितने वक्त देना है ये आपका डॉक्टर तय करता है। ये आले से चेक करके कितना cough है ये आपका डॉक्टर देखेगा, उसके बाद ही जो है आपको बताएगा। तो दोस्तों इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, तो कहीं ना कहीं नुकसानात भी है, तो ये आपको ध्यान देना ज़रूरी है। हमने आज Nebulizer ke baare me इस वीडियो में बात की, इससे रिलेटेड अगर कुछ भी क्यूरीज हो, कुछ भी सवाल कुछ भी सवालात हो तो आप हमें ज़रूर व्हाट्सअप कीजिए और हमारा चैनल Dr Jibrail Washim ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, bye.